गईज अनेकाडमी पे एक बार फिर से आप सभी के लिए बेस्ट आफर को लॉंच कर दिया क्या है जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं अगर आप एक साल का NDA का सब्सक्रिप्सन लेते हैं तो एक साल SSB का सब्सक्रिप्सन फ्री है जो कि ये ओफर आपको 25 से लेका 30 अक्टूबर तक ही रहेगा ठीके अगर चाहती हैं डोन करना तो कर शकते हैं एक और ऑफर है ऑफरन प्लस स्क्रिप्सन NDA के लिए है जो कि अगर आप 6 महिना के लेंगे तो 1 मैंने स्वेख फ्री है अगर आप 2 साल के लेते हैं तो 4 मैंने स्वेख फ्री है तो ये फी ऑफर आपको से में 25 तारीक से लेके 30 अक्टूबर तक ठीके अब एक बैच आया है बैच है जो कि 27 अक्टूबर से स्टार्ट है यह बैच आज से चाहे तो इस बैच को आप जोइन कर शकते हैं और 15 दिसमबर तक यह खतम हो जाएगा यानि कि इसका जनवरी में भी एक्जाम हो जाएगा ठीक है तिरी सूल एरफोर्स एक्स भी बैच आ चुक है जो कि इंडियास के नंबर वन एजुकेटर मिलते हैं यहां पे ग्लोरी एरफोर्स वाई ग्रूप है जो कि यह भी बहुत ही बेस्ट पेच है और यहां पर आपको 13 अक्टूबर से बैच को स्टा है और NDA का जादा है तो जब भी लीजे आप देख लीजे कि हम मैं किस कटेगरी में ले रहा हूं NDA या फिर नेव एरफोर्स कोस्ट कार्ड ठीक है तो चाहें तो आप जाके ले सकते हैं एक कोड डालना होगा GJ8010 इसकी साहता से आप 10% डिसकांट और रीडम करके 20% डिसक जो आपके एकसाम के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट है तो चलिए सुरू करते हैं और मैं आपको वीडियो को सुरू करने से पहले ये विदा दो कि अगर आप इस वीडियो की पूरी PDF अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन वॉक जाता है तो नीचे में आपको 4 ओप्शन दिएगे हैं औप्शन ए में हैं प्रधान मंत्री ओप्शन बी राज्चपती ओप्शन सी मुख्छन अधिश और ओप्शन डी राज जिपाल ये जो सारे कोश्चन ही ये प्रिवेस एर कोश्चन है ठीक है तो अगर आपको इस कारिकारी पर्मुक किसे माना जाता है तो ये प्रदान मंत्री को माना जाता है ठीक है आगे बढ़ते हैं हमारे पास सेकेंड डमrä को stereotype कोश्चों ड आपके स्क्रेंग ओट बिये है की कुणार्क मंदिर जो हता है उसका निर्माण किसने कराया था सवाल हमारे पास क्या है two number कि कुणार्क मंदिर का निर्माण किसने कराया था तो नीचे में आपको चार option दिएगे है option A राजा, कुलो शुंगा option B नर्शिंग देव प्रतम option C विश्नो गोपा option D मही पाल तो यहां भी इस question का right answer क्या हो जाएगा option number B हो जाएगा B में हमारे पास क्या है नर्शिंग देव प्रतम हो जाएगा इस question का right answer जो कुणार्क मंदिर था उसका निर्माण करता कौन थे वो थे नर्शिंग देव प्रतम थे जो कुणार्क मंदिर का निर्मार करवाया था यानि इस question का right answer option number B हो जाएगा आगे बढ़ते हमारे पास third number question question number third आपके screen को पर ये है कि नीमने लिखीत में से कौन सा एक किसी मृत ब्यक्ति का असमारक नहीं है नीचे में आपको 4 option दियेगे option B बीबी का मकबरा option B ताजमहल, option C चार मिनार और option D इतमाद उद डौला तो यहाँ पर इस question का right answer क्या हो जाएगा तो यहाँ पर इस question का right answer option number C हो जाएगा C में हमारे पास क्या है 4 मिनार हो जाएगा इस question का right answer ठीक है आगे बढ़ते हैं हमारे पास 4 number question वो किस के उत्रा धिकारी थे तो नीचे में आपको चार option दिएगे option A, चंद गुर्प नुमोरे option B, बिंदुशार option C, सुशीम, और option D, दसरत तो यहाँ पर भी 4 number question का right answer क्या हो जाएगा 4 number का right answer option number B हो जाएगा यानि बिंदुशार जो समराट सोक है वो किस के उत्रा धिकारी थे तो यह बिंदुशार के थे ठीक है यानि correct यानि right answer option number B हो जाएगा इस question का अब आगे बढ़ते हैं हमारे पास 5 number question question number 5 आफके screen को पर यह है कि निम्न लिखित में से कौन सा एक question की जिव का उधारण है नीचे में आपको चार option दिएगे है option A protojoa option B entropidus option C एकी नोड़ डोमर्स और option D में है एनलिड्स तो यहाँ पर इस question का right answer क्या हो जाएगा तो यहाँ पर 5 number का right answer हो जाएगा option number A हो जाएगा नि protojoa हो जाएगा इस question का right answer question हमारे पास क्या है कि यह है कि निमने लिखित में से कौन सा एक कोशी की जीव का उधारण है तो यह क्या है protojoa एक उधारण है ठीक है यानि correct यानि right answer option number यह हो जाएगा आगे बढ़ते हमारे पास 6 number question question number 6 आपके screen को पर यह है और यह भी question बिल्कुल important है ध्यान से देखिएगा question number 6 यहाँ पर 6 यह है कि penis lane का विश्कार किस ने किया था सवाल हमारे पास क्या है 6 number कि penis lane का विश्कार किस ने किया था option A यान flaming option B Alexander flaming option C में Stephen honking और option D Alexander Graham Bill तो यहाँ पर बता दो कि आपको exam में बिल्कुल confused नहीं होना है क्योंकि जो Alexander flaming है इसका क्या हो जाएगा correct यानि right answer हो जाएगा option number यहाँ पर इस question का हो जाएगा B हो जाएगा right answer ठीक है Alexander flaming ने penis lane का विश्कार गया था और जैसे मैं आपको option में दिया गया Alexander पहले नाम पर है option D में भी है Alexander Graham Bill और यह ऐसे ऐसे प्रस्ण आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं तो आपको यहाँ पर confused नहीं हो क्योंकि यह Alexander Graham Bill है और यह Alexander flaming है ठीक है तो यह आपको नहीं बुलना है इसका correct answer क्या हो जाएगा option number B हो जाएगा Alexander flaming हो जाएगा जो penicilline का उश्कार किया था आगे बढ़ते हमारे पास 7 number question question number 7 भी और भी important question नहीं यहाँ पर ध्यान से देखेंगे कि भारतिय सम्मिधान में पहली बार संसोधन कब किया गया था यह बता दू यह जो सवाल है यह आपके कई बार exam में पूछा भी आ गया है क्योंकि यह important भी सबसे पहले मैं आपको बता दू कि पहले भी आपके वीडियो जो बनाया है मैंने उसमें भी आपको यह भी जिक्र किया है कि जिस भी question में यह पहला word यह सब्द जूड़ जाया वो question अपने आप में बिल्कुल important हो जाता है ठीक है यानि exam के दृष्टी कोर्स और भी important हो जाता है तो हमारे पास सवाल यह है कि भारती सम्मिधान में पहली बार संसोतन कब किया गया था तो देखिए option B है उन्निस उन्जास में option B में 1951 option C 1952 और option D 1953 तो यहाँ भी इस question का right answer क्या हो जाएगा option number B हो जाएगा B में हमारे पास क्या है यानि 1951 हो जाएगा right answer option number B हो जाएगा correct right answer ठीक है जो भारती सम्मिधान है यह पहली बार संसोधन 1951 में किया गया था ठीक है बहुत ही important question है आगे बढ़ते हैं हमारे पास 8 number question question number 8 और भी important question है ध्यान से देखेंगे इसको question यह है कि जो कुच्ची पुड़ी निरित्य शैली का प्रारंब भारत के किशर भाग से हुआ है तो नीचे में आपको 4 option दिएगे option A तमिल नाडू option B महरास्टर option C आंधरप्रदेश option D ओडीशा तो यहाँ पर question number 8 का right answer क्या हो जाएगा option number C हो जाएगा यानि आंधरप्रदेश हो जाएगा जो कुच्ची पुड़ी निरित्य शैली है उसका प्रारंब भारत के किस भाग से हुआ था तो यह आंधरप्रदेश के यानि आंधरप्रदेश इस्टेट से हुआ था ठीक है आगे बढ़ते हैं हमारे पास 9 number question question number 9 आपके screen को परिये हैं कि किस नदी को बंगाल का शोक के नाम से जाना जाता है option A ब्राम पुत्र नदी को option B हुगले नदी को option C भागिरत नदी को option D दाम ओधर नदी को तो यहां पर राइट एंसर क्या हो जाएगा option number C हो जाएगा नि भागिरत नदी को कहा जाता है ठीक है जो किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है तो ये भागिरत नदी क्यों क्या कहा जाता है बंगाल के शोक के नाम से भी जाना जाता है आगे बढ़ते हैं हमारे पास 10 नमबर कोश्चन कोश्चन नमबर 10 आपके स्क्रेंड को पर ये हैं कि थर्मोश्कोप करसकार किसने माना जाता है तो आप्शन A में हैं गैलेली ओ गैलेली ने आप्शन B कौपरनी के आप्शन C आईजक न्यूटन और आप्शन D में हैं जे केपलर तो यहाँ भी इस कोश्चन का राइट एंसर क्या हो जाएगा आगे बढ़ते हैं हमारे पास 11 number question और 11 number question और भी important है इसको ध्यान से आपको यहाँ पर देखना होगा question number 11 आपके screen को पर है कि हाली में fit India school week का दूसरा संस्करण किस ने launch किया है तो आपको बता दू कि यह जो question है यह आपकी exam के दिरिश्टी course से और भी important है ठीक है तो इनको भी आपको बिलकुल ध्यान से देखना हो ठीक है तो यह अभी हाली में launch केया गया है किरन रिज्जु जी के द्वारा किसके दवारा किरन रिज्जु जी के द्वारा ठीक है और जो कि present time में हमारे खेल मंत्री है जो कीरन जीजुर है वो हमारे वर्तमान में खेल मंत्री है तो देखिए ये जो fit India school week है इसका purpose क्या है तो स्कूली बच्चों को fit India moment में भाग लेने में increase कराना ये है main purpose इसका तो ये आपको याद रखना होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं हमारे पास 12 एनी 12 नंबर question question नंबर 12 आपके screen को परिये के हाली में transgender के लिए यानी जो transgender लोगों के राष्ट्रे पोर्डल का e-launch किसने किया है तो आपको बता दू कि यह हाली में launch किया गया है थावर चंदर गहलोद जी के दोरा किसके दोरा थावर चंदर नयाय और अधिकार्टा मंत्री भी है तो ये भी आपको यहाँ पर याद रखना होगा अब आगे बढ़ते हमारे पास 13 एनी 13 नंबर प्रशन प्रशन संक्या 13 आपके screen को परिये हैं कि हाली में किस राज्जे ने महिलाओ और बच्चों की सुरक्षा के लिए अभ्यम एप क यह भी हाली में लाउंस किया गया है आंतर प्रदेश गौवर्मेंट के जो अप्लिकेशन है यह स्पेशली कैब और आटों में सफर करने वाली महिलाओ और बच्चों को ध्यान में रखते हुए तयार किया गया है और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सबस्प्रदेश के बार राज्जे हैं जिसका तेन राजदानिया है या इसे हम कह सकते हैं कि तीन राजदानिया वाला भारत का यह पहला राज्ज आंधर प्रदिर्शी बना है मुख्यमंद्री कौन है तो यह जगन मुहन रेड़ी जबकि राज्जिपाल है बिश्व भूशन हरी चंदन तो यह भी रिसेंटली विकम दा सेकेंड रिचेस्ट परसंन इन धा वर्ल्ड तो नीचे में आपको चार आप्षेंट दिए गए हैं तो यह अभी हाली में बन गया है इलन मश्क कौन बने है एलन मश्क बन गये है ठीक है जो की हाली में बिश्व के दूसरे सबसे अमेर व्यक्ती बने है ठीक है तो यह आपको याद रखना होगा और यह आपको बता दू कि तो पहले स्थान पर कौन है तो पहले अस्थान पर यह है जेफ बिजोस कौन है जेफ बिजोस है जो की पूरे वल्ड में पहले अस्थान पर है दूसरे अस्थान पर यह है Elon Musk तो यह भी आद को याद राखना होगा और जो Jeff Burjouse है जो कि Amazon के संस्थापक भी है जेरब Burjouse किसे संस्थापक है Amazon के संस्थापक है और जो Elon Musk है यह आपको Tesla और SpaceX के संस्थापक है और जो Bill Gates है जो कि क्या है? तीसरे अस्थान पर है Bill Gates ठीक है तो एकरम आपको बिलकोल याद रखना होगा तीसरे अस्थान पर कौन है Bill Gates है और ये Microsoft के संस्थापग है किसके संस्थापग है Microsoft के संस्थापग है ठीक है और यहाँ पे आप सभी चानते हैं जो मुकेश अम्मानी जी है मुकेश अम्मानी जी तो आप सभी चानते हैं ये जो है ये Reliance के चेर्मेन है और ये भारत के सबसे अमीर ब्यक्ति भी है तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना होगा मुकेश अम्मानी जी के बारे में भी ठीक है आगे बढ़ते हैं हमारे पास पंद्रह नंबर कोश्चन कोश्चन नंबर पंद्रह आपके स्क्रेंट को पर ये है कि आठ करोड का पंजी करण हासिल करने वाला देश का पहला बैंक ये कौन बन गया है तो आठ लाग करोड का पंजी करण हासिल करने वाला देश का पहला बैंक ये बन गया है HDFC bank कौन बना है HDFC bank बन गया है तो सबसे पहले हम HDFC bank के बारे में बात करें तो इसके स्थापना 1994 में की गई थी 1994 में इसकी अस्थापना की गई थी और इसका headquarter आपको मुंबई महरास्ट्र में इस थे थे ठीक है और जो परजेंट टाइम में इसके CU कौन है तो सिधर जगदीशन है तो ये भी आपको यहाँ पर नोट कर लेना होगा ठीक है अब आगे बढ़ते हैं हमारे पास 16 नंबर प्रशन प्रशन संख्या सोला आपके स्क्रिन को परिये है और यह भी question बिल्कुल important है ध्यान से देखिएगा प्रशन संख्या सोला हाली में प्रो ए और इन्हें society of biological chemistry बैंगलोर के द्वारा समानित यानि किया गया है और यहाँ पर हम दुसरे option को discuss कर लेते हैं तो जो रस्किन बॉन्ड है जो option number A में दिये गए हैं तो रस्किन बॉन्ड इन्हें अभी हाली में टाटा literature lifetime achievement award से सम्मानित किया गया है यदि हाँ पर हम बात करे इस हरेश की तो इस हरेश ये एक मल्यालम लेखक है जिन्हाभी हाली में JCB शहित award से नवाजा गया है यदि हाँ पर हम बात करें हरीहरन की तो इन्हाभी हाली में मल्यालम सिनेमा में आजीवकाई जुगदान के लिए IC Daniel award से नवाजा गया है तो ये भी आपको याद रखना होगा हरीहरन के बारे में भी यानि इन सभी के बारे में आपको यहाँ पे डिस्कस कर दिया तो सभी के बारे में आपको जान लेना बहुत ही ज़रूरी है आगे बढ़ते है हमारे पास 17 यानि 17 नंबर प्रशन प्रश्ण संख्या 17 आपके स्क्रिन को परिये है कि हाली में नासा ने पहली पुर्ण विवशाइक उडान से कितने अंत्रिक्ष यात्रियों को अंतर अस्टी शिशन भेजा है तो यह अभी हाली में भेजा है टोटल चार आंत्रिक्ष यात्रियों को कितने टोटल चार आंत्रिक्ष यात्रियों को तो देखे जो SpaceX है SpaceX जो की एक American जो अमेरिका की private company है तो इसी SpaceX के rocket से चार आंत्रिक्ष यात्रियों को ISS यानि की International Space Station भेजा गया है तो ये भी आपको याद रखना होगा और अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं शबसे पहले NASA के बारे में ठीक है किसके बारे में? NASA के बारे में हम discuss कर लेते हैं जो की एक अमेरिका की Space Agency है जैसे की ISRO जो हती है ISRO ये क्या है? इंडिया की Space Agency है वैसे ही अमेरिका की Space Agency ये है NASA तो NASA की अस्थापना 1958 में की गी थी कब की गी थी? 1958 में की गी थी और इसका हेट कॉर्टर आपको वासिंग्टन डीशी में से थे तो ये भी आपको नोट कर लेना होगा अब आगे बढ़ते हमारे पास 18 यानि 18 नमबर प्रश्न प्रश्न संग्या 18 आपके स्क्रेन को पर है कि हाली में किस राज्य सरकार ने फरजी जाती परमार पत्र रखने वाले सभी क्रमचारियों को बरखास्त करने का फैसला किया है तो ऐस्ता निर्देस अभी हाली में दिया गया है 36 गड़ गवर्मेंट के द्वरा ठीक है तो देखे 36 गड़ के जो मुख्य मंत्री है जिनका नाम है भूपेश बगेल जी इन्हों ने ये एलान किया है कि जिसके पास भी फरजी कास्ट स्रेटिफिकेट यानि कि फरजी जाती परमार पत्र है और फरजी जाती परमार पत्र के अधार पर सरकारी पदो पर कारेरत है उन सभी क्रमजारियों को बरखास करने का फैसला किया है 36 गड़ गौर्मेंट के द्वरा ठीक है तो सबसे पहले हम यहाँ पर 36 गड़ के बारे में डिसकस कर लेते हैं तो राजधानी क्या है तो 36 गड़ की राजधानी है राएपूर राएपूर 36 गड़ की राजधानी है मुख्य मंत्री तो अभी मैंने भी भला आया कि भूपेश बगेल जी है राजजी पाल है अनुश्रिया ओई के और 36 गड़ उच्छ नयाले के मुख्य नदीश तो ये भी आपको यहाँ पर याद रखना होगा ठीक है अब आगे बढ़ते हमारे पास 19 एनि 19 नंबर प्रश्न प्रश्न संख्या 19 आपके इस क्रिन को परिये है कि हाली में गठित रिजर्व बैंक इनोबेशन हब के अध्यक्ष के रूप में किसे निक्ट किया गया है तो देखे ये अभी हाली में निक्ट किये गये है कृष्भ गोपाल कृष्णा को किसको? कृष्भ गोपाल कृष्णा को ठीक है? यानि इस question का राइट एंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तो देखिए जो Reserve Bank of India है इसने अभी हाली में RBIH का गठन किया है और क्यों किया है तो देखिए वीतिय च्छेतरों में जो वीतिय च्छेतरों में Innovation यानि की नवाशर को बढ़ावा देने के लिए किया गया है जिसका नाम क्या है Reserve Bank Innovation Hub और इसमें टोटल आपको 10 सदश्य होंगे, कितने हैं सदश्य होंगे, 10 सदश्य होंगे, और 10 में से 1 अध्यक्ष होंगे, बाकी 9 मिंबर होंगे, और इसी के जो अध्यक्ष बने हैं, ये बने हैं क्रिश गोपाल कृष्ण को, ठीक है, अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, किस का हेट वाटर आपको मुंबई महरास्ट में सी थे और प्रजेंट टाइम में इसके जो अध्यक्ष जो इसके गौर्णर हैं ये हैं शक्ति कान्त दास ठीक है तो ये भी आपको याद रखने होंगे आगे बढ़ते हैं हमारे पास 20 यानी 20 नंबर प्रश्ण प्रश्ण संख्या 20 आपके स्क्रेंट को परे के हाले में किस खिलाडी को टेनिस के 2020 एटीपी टूर नंबर वन ट्रॉफी से शमानित किया गया है तो ये अभी हाली में शमानित किये गया है नुवाग जो को वीक को ठीक है यानी इस कोशन का राइट एंस और आप्शन नंबर भी ए हो जाएगा जो कि ये सर्विया से बिलोंग करते हैं कहां से बिलोंग करते हैं सर्विया से बिलोंग करते हैं नुवाग जो कोविक ठीक है सर्विया से बिलोंग करते हैं और मतलब कि ये कहा जा सकता है कि एटीपी रैंकिंग में ये पहले अस्थान पर है और यहां प को याद रखना होगा और इसी ATP ranking में सरविया के नुवाग जोको बीच यह पहले अस्थान पर पहले अस्थान पर कौन है नुवाग जोको बीच है दूसरे अस्थान पर है डॉमेनिक फियेम कौन है डोमिनिक थीम जो है ये आपको तीसरे अस्थान पर है और ये बिलोंग करते हैं और ये आपको कहां से तो रश्या से बिलोंग करते हैं तो इन सभी के बारे में आपको यहाँ पर याद रखना होगा ठीक है तो आज के लिए इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक किजिए कमेंट किजिए और अपने स्टेडी ग्रूप में एट लिस्ट एक सेर भी किजिए ठीक है तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाई-बाई-ब भाग ले सकते हैं और सिंपल सा है जो आपकी स्क्रीन पर एक QR कोड दिख रहा है गाना अगर आप जॉइन करना चाहते है इसमें तो ये स्केन करके आप जूंड सकते हैं जो कि ये तीस तारी को है 31 को है अक्टूबर को उसके बाद आपका 9 और 10 नॉमबर को होगा ठीक है त जो चाहें तो इसको जोईन कर सकते हैं उसके बाद विल विक आफ एंडे 2 2021 वाइट आप एंडी एजूकेटर तो ये भी आपके लिए हैं एंडे 2 2021 रिविजन फ्रम फस्ट से लेकर थर्ड नॉमबर तक है प्रक्टिस प्रिवेस ये इस कोशन जो है ये फॉर्ट नॉमबर से लेकर सिक्स नॉमबर तक से लेगा और वायनल वार जो कराओड ये 7 नॉमबर से अगर जोईन करना चाहते है एक इसकेन करिए और यहां से बिज्याके यहाँ सकते हूं आप देखी सकते हैं तो इंड्रॉल करना है तो इंड्रॉल कर सकते हैं बस qr code screen करके ठीक है और यह है guys learn from india's best educator जैसे कि आपने screen पर देख सकते हैं ठीक है तो फिर क्या कहना है